हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो मैं चैनल सिलीकॉनेज मैं नाम सुकुविंदर है आज मैं आपके सामने एक लैप्टॉप का रिव्यू लेकिया हूँ यह लैप्टॉप आ जाता है बहुत ही नोन ब्रैंड की तरफ से जो की एच्पी है तो मैं बात कर रहा हूं एच्पी के यह 15S DU3564TU लैप्टॉप के बारे में इसी के एक और मॉडल आता है DY3501TU दोनों अलमस्स सिमिलर है बस कंपनी उसको अल्ट्रा लाइटबॉल के बेस्ती है इसको थिन लाइटबॉल के बेस्ती बस यह ही डिफ्रेंस है अगर बात करते हैं इसके प्राइजिंग की इसका रिव्यू बना रहा हूं इस टाइम सकते हैं तो यह जो लैप्टॉप है यह आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए इसका प्रफॉर्मेंस सब में आपको दिखा दूँगा उसका जल्दी से मैं चैनल को चारजर मिलता है जो 65 वर्स का चारजर है और कुछ मैनौल मिलते इसका रहा हो कुछ नहीं मिलता है अगर बात करते हैं बिल्ड कोलिटी की बेसिकली अच्छी ही होती है हाला कि फुली प्लास्टिक है कई मेटल यूज नहीं है लेकिन इसकी क्वालिटी अच्छी है और अच्छा काम किया है इसकी लुक्स पे ही आप इसको ले लोगे मिस बहुत बढ़िया लुक्स है इसके अगर बेट की बात करते तो इसकी 1.75 kg का है जो की बहुत लाइट होता है वैसे तो अब इसे अराम से एक हाथ से भी लेके घूम सकते हो विलाओ इन इन इस्यू पर प् की तो देखिए यह जो मॉडल आता है यह आता है इंटल के कोर आइथी प्रोसेसर के साथ जो की 11th generation के प्रोसेसर है बट यहाँ पर आपके चीज़ ध्यान दे नहीं है जो पहले लैटपस आ रहे थे 11th generation प्रोसेसर के साथ उनका मॉडल होता था 1115 G4 और इस पे जो प्रोसेस है अगर कंपेर कर तो इवन की आइफाइफ भी जो आता है 11th generation का लाइट वेट लैटपस के लिए वह भी फोर को और एट फिट्स का आता है तो यह काफी क्लोज है उसके अगर इसकी बात कर तो इसकी बेस स्पीड है 2.0 GHz और इसकी टर्बो स्पीड है 3.7 GHz इसकी TDP मेंश स्पीड को भी यूज कर लोगे तो यह डूल चैनल में चलने लग जाएगा यह सिंगल चैनल मोड पर चल रहा है तो इसका जो जीप्यू आपको मिलता है वो है इंटल का यह एचीडी ग्राफिक्स है जो XC सीरीज का ग्राफिक्स है तो इस पर 48 एक्जेक्शन इनुर्स के स इसके बाद करते हैं स्टोलेच की तो इस पर आपको मिलता है 512GB का NVMe SSD और यह जो SSD इस पर Samsung का लगा हुए है और जो की बहुत अच्छा परफॉर्म करता है मैं देखा इसकी रीड स्पीड 3500 Mbps और राइट स्पीड 3000 Mbps जा रही थी जो कि बहुत बढ़ियां है अगर बात करते हैं तो क्यूंकि मुझे इस लैप्टोप को खोलने की पर्मिशन नहीं थी तो मैं देख नहीं पाया इस पर एक एक एक्ट्रा स्लॉट है या नहीं है और यह कहीं में में नहीं कहीं व 25006TU बहुत ही अच्छा लैप्टप था वो मैंने रिव्यू किया था इस पे भले ही प्रोसेसर अप्रेड़ेड है बट इसका डिस्प्ले डाउन ग्रेड है अब मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि इसके जो डिस्प्ले आपको यह मिलता है HD यह फूल HD नहीं है मिनसे रि दिखूंगा तो वाइटनेस बड़े आती है अच्छी पिक्चर नहीं आती है और क्योंकि HD में है तो ऐसी इतनी अच्छी कॉलिटी आपको नहीं मिलने वाली है और इसकी मैक्स्मिम ब्राइटनेस भी 220 निस तक ही जाती है यह एंटी के लिए डिस्प्लेड है और आपको को तच्च पैड मिलता है जिस पर लेफ्ट और राइट लेपको अलग से दिख रहा है इसका प्रॉब्म यह कि यह क्योंकि सिल्वर क्लर का कीबोड और इसके उपर इंहोंने लेटर्स प्रिंट किये हुए यह इन्होंने ब्लैक में नहीं किये यह तो यहाँ प्रॉब्लम ही ह इसके लेटर्स देखने में प्रॉब्लम आ सकती है तो बस इन्होंने लुक्स अच्छी दी है तो इनको इस पर भी कुछ दिमाह लगाना चाहिए तो अगर आप बैकलाइट वगर आउन करना जाते हो अब नहीं कर सकते हो तो कहीं न कहीं टैपिंग में आपको कीज देखने इसके बाद आजाते हैं बात करते हैं वेब कैमरा की तो आपको ऊपर यहां मिलता है जो कि 720p सपोर्ट करता है और साथ में आपको दो माइक्स मिलते हैं जो नाइस कैमरे में थोड़ा पहुत प्रॉल्म हो रहा है तो ऐसे कैमरा हो किसा है यह सब नॉर्मल कॉल्स के लिए ब अच्छा होना बहुत जरूरी है क्योंकि अगर आपके यहां से ट्रैवल करते हूँ यूज कर रहे हो तो इसका बैटरी अच्छा ना हो तो फाइदा नहीं है इस पर आपके जो बैटरी मिलती है वह है 41 वाट-ार की बैटरी अब मैंने जो चीज नोडिस की है इसकी बैटरी अच्छा परफां करती है अगर फुल लोड देते हो में 100 परसंद जीपी और सीपी यूज हो रहा है उसकेस में दो गंडे का बैकप देता है अगर आप मुवी वगर देखते हो फुल एचडी में हाला कि यह स्क्रीन फुल एचडी तो है नहीं लगि फिर भी मैंने टेस्ट अगर आप वर्क परपस के लिए उस करते हो तो आपको अराम सी से चलाने में सातर गंटे तो नोमली पार हो जाएंगे तो कोई इशू नहीं बैटरी बैटरी चार्ज भी जल्दी हो जाती है देड़ गंडी के आसपास बैटरी को फुल चार्जन में लगता है तो यहां साउंड को डिस की बहुत अची और बहुत लाओड भी है अब स्पिकर की सबसे लैप्टाप चाहिए आप बहुत ज्यादा ओनलैन वीडियो देखते हो और स्पिकर यूश करते हो लैप्टाप ता को यह कंप्लेंस नहीं मिलने वाली अब अगर बात करते हैं स्पैंशन पो अगर लेफ्ट साइड आते हैं तो लेफ्ट साइड सबसे बहुत मिलता है यहां पर लैंड पोर्ट यह अच्छी बात इन्हों लैंड पोर्ट दिया है और यह लैंड फॉर्ट वन जीबीपस की सपीड सपोर्ट करता है इसके पर आपको यहां ही चीज ध्यान रुखिएग आपको कोई डिस्प्ली या फिट पावर डेलिवरी का सपोर्ट नहीं मिल रहा है इसके पर आपको यह पर दो लेड इंडिकेटर मिलते हैं जिसमें से हाट इसकी इन्डिकेटर और इक पावर इंडिकेटर दीए है नीचे जाए तो आपको एंपर कॉम्बोपिड मिलता है जो कि आपको headphone और mic दिनों का support देता है यह भी ठीक है right side के अगर बात करते हैं आपको यहां मिलता है DC smart pin means यहां पर आपको इसका charger करेंगे का option मिलता है और यह 65 watt के charger के साथ आता है और साथ साथ आपको यहां पर LED indicator मिलता है जो कि charging indicator यहां जैसे charger पर लगाओगे तो अगर आपका laptop चार्ज हो रहे तो orange light जलते रहेगी और जैसे चार्ज हो जागा यह वाइड light हो जाएगी फिर आपको यहां दो USB ports मिलते हैं पासमार्क से benchmarking किया तो मैंने देखा इसके CPU को score मिलता है 9645 points जो कि आप देख रहे होंगे काफी अच्छा performance है यह even की core i5 1135 के भी काफी close है तो performance में बहुत अच्छा काम करता है यह CPU तो अगर आप day-to-day activities करते हैं अगर आप इसको डूवल चैनल में यूज करोगे तो यहां थोड़ा performance boost मिलेगा और बात करते है कि इसको मिलते है 2106 points जो कि खराब नहीं है इसके बात करते है तो अगर बात करते है तो अगर अच्छा हुआ तो हीट भी होगा लैपटॉप तो इसका मैंने थर्मल बहुत सही काम करते है इसका मैंने maximum temperature भी फुल लोड पर जाते हुए 60 degrees के असपास उसके उपर यह नहीं जा रहा था तो काफी थर्मल कंट्रोल में थ मिलता है जो अगर आप यह सोच रहोगे कि काफी हीट होता हुआ को ऐसा नहीं है ठीक है अगर बात करते हैं softwares की तो आपको इसमें Windows 11 home single luggage out of the box मिलता है और इस पर आपको MS Office Home and Student 2021 edition भी प्री मिलता है तो बात करते हैं क्या मैं यह laptop recommend करूंगा तो दीगे laptop के ऐसे चीज़ है जिसपे performance से जादा display भी matter करता है मेरी तरह से तो मैं यह laptop recommend नहीं करने वाला हूं कि इस स्क्रीन अच्छी नहीं है keyboard reflection बहुत देता है backlight नहीं कीबोड पे अगर मैं बोलूँगा इस प्राइज में क्या लूँगा तो मैं Asus का VivoBook 15 जो इससे काफी better है क्योंकि उसका keyboard स्क्रीन होता है और keyboard होता है SP को इसका display अच्छा देना चाहिए अगर अच्छा होता full HD होता और IPS होता keyboard में backlight होता तो यह बहुत बढ़िया laptop होता तो यह ता पर रिव्यूस HP के 15S DU 3564 TU laptop का आपका एडिया हो गया लाप्टप कैसा है अगर आपको मैंने विप्रस हो नाया त चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको कुछ भी कोड़ी हो तो प्लिक कमेंट करें और उनके आंसर करेंगे जरूर को रशीश करेंगा थेंक्यों प्रेंस बाबाए